Hello and welcome to the studio members. Tech Mahindra को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। इस स्टॉक को हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में ही शेयर कर दिया था, इनके इंपॉर्टेंट लेवल्स मार्क करके जिस लेवल से हम इसको ट्रेड कर रहे हैं। एक्चुअली टेक महिंद्रा अपने लाइफ टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है। ये स्टॉक अपनी वॉल्यूम्स एक्टिविटी की वजह से मेरी वॉच लिस्ट में आज के दिन आया। टेक महिंद्रा के अंदर मेरा ऐसा व्यू है कि ये स्टॉक अप साइड की तरफ एक अच्छा मूव हमको दिखा सकता है। क्यों दिखा सकता है? बिकॉज ये अपने लाइफ टाइम हाई पर है और इसके अंदर कुछ प्राइस एक्शंस इस तरह के बने हुए हैं। कॉन्फिडेंस है कि प्राइस में मे भी चांस है कि नीचे गिरने में आज इसको प्रॉब्लम हो सकती है। जबकि आप निफ्टी को देखोगे, निफ्टी एक अच्छी रेंज से टकरा करके डाउन साइड की तरफ गिरा है। जिस रेंज को इसने कल के दिन रेजिस्टेंस डिक्लेयर किया था उसी रेंज से डाउन साइड की तरफ गिर गया था। अभी ये एग्रेसिव सेलिंग मोड्स हैं, बट इस एग्रेसिव सेलिंग में भी हमारा जो स्टॉक है टेक महिंद्रा ये बिल्कुल भी नहीं गिरा है। मॉर्निंग में देखिए इसने अप साइड का मूवमेंट दिखाया था और अप साइड के मूवमेंट्स के बाद से ये स्टॉक उसी रेंज पर एज अ रेजिस्टेंस ही रिएक्ट कर रहा है। प्राइस ने जैसे ही अप साइड ब्रेक करेगा वैसे इसके अंदर एक बड़ी मूवमेंट हमें देखने को मिलेगी, क्योंकि अगर इसको नीचे की दिशा में गिरना होता तो ये नीचे की तरफ गिर जाता। यहाँ पर आप माइन्यूट प्राइस एनालिसिस करोगे तो देखिए एक लो यहाँ पर लगा है, अगेन एक लो यहाँ पर है, फिर से एक लो यहाँ पर है, फिर एक लो यहाँ पर। अभी के प्रोस्पेक्टस से अगर हम देख रहे हैं तो इसके लोज अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं और प्राइस की मोमेंटम भी अप साइड की तरफ है। ओके, अब जब भी हम किसी ऐसे स्टॉक को ट्रेड करते हैं जो कि अपने लाइफ टाइम हाई पर है, टेकम अपने लाइफ टाइम हाई पर है, इसके अप साइड में हमको कोई भी इस तरह के रेंजेस नहीं मिलते। जब भी हम ऐसे स्टॉक को ट्रेड कर रहे हैं जो कि ऑलरेडी अपने लाइफ टाइम हाई पर चल रहा है, तो इसके हाइज पर मार्क करने के लिए मेरे पास कोई भी कैंडल नहीं होती कि किसी भी कैंडल को एज अ रेजिस्टेंस हम मार्क कर सकें। तो अब यहाँ पर अगर हमें रेजिस्टेंस देखना होगा तो वो रेजिस्टेंस हमें किस तरह से फाइंड करना है, बिकॉज हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं अगर, तो उसमें हमारे पास एक रेजिस्टेंस भी होना चाहिए और एक सपोर्ट भी होना चाहिए। एक मिडिल पॉइंट, एक लो होता है वो भी, और एक हाई एक्सपेक्टेड हाई मेरे पास होना चाहिए जिसके सपोर्ट्स पर हम काम कर पाएंगे। अब यहाँ पर मेरे पास सपोर्ट्स तो हैं, बट सपोर्ट सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट से काम नहीं चलेगा, हमको एक रेजिस्टेंस चाहिए होगा। अब हमें देखना होगा कि जो सपोर्ट्स हैं एक्चुअली यहाँ पर हमने सपोर्ट्स को किस तरह से फाइंड किया। आप डेली टाइम फ्रेम पर देखेंगे जब, तो देखिए लास्ट जो हाई लगा था वो ये वाला था ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर, मतलब कल का जो ट्रेडिंग सेशन था। कल भी देखिए मार्केट कितनी ज़्यादा नीचे की दिशा में गिरी है, फिर भी टेकम अप में ही रहा है। कल मार्केट ने एक गैप अप ओपनिंग दी थी, गैप अप ओपनिंग के साथ में प्राइस हमारा नीचे की दिशा में नहीं गिरा, वो जहां पर उसने ओपनिंग दी थी वहीं पर सस्टेन कर गया। यानी कि कल टेकम ने एक नया लाइफ टाइम हाई लगाया था और आज के ट्रेडिंग सेशन में क्या हुआ है, आज एक और लाइफ टाइम हाई लगा है। तो हम क्या कर सकते हैं कि कल की अपनी इस कैंडल का हम हाई मार्क कर लेंगे।
वॉल्यूम्स का अब क्योंकि प्राइस इस रेंज पर है तो वॉल्यूम्स में मैं भी देख लीजिए यहाँ पर कुछ ज़्यादा एक्टिविटी आपको नज़र नहीं आई। वॉल्यूम के पर्पज से देखें तो एक ये वाली कैंडल मेरे लिए इंपॉर्टेंट होगी। अब ये तीन कैंडल्स मेरे लिए निकल करके आ जाती हैं, हम वॉल्यूम्स को कर देते हैं ऑफ। ये तीन कैंडल्स हैं जबकि हम इनको एक सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस बोल सकते हैं। तो कल भी देखिए मार्केट ने हमारा एक रेजिस्टेंस ब्रेक किया था, इस चीज़ को थोड़ा सा सही से समझिएगा। कल भी एक रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ है और आज भी एक रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ है और अगेन प्राइस जिस रेंज पर है वन सिक्स डबल नाइन, ये भी मेरे लिए आज का रेजिस्टेंस है। अगर प्राइस इस रेंज को भी ब्रेक कर सकता कर देगा तो ये प्राइस हमारा फिर अपसाइड की तरफ निकल जाएगा। तो टेकम को देखते हुए सिर्फ और सिर्फ हमको यही लग रहा है कि टेकम इज़ अ बुलिश और टेकम में आज अपसाइड की मूव्स हो सकती हैं। अब ये तो चलिए हमने कुछ सपोर्ट लेवल्स ड्रॉ कर लिए, फाइंड कर लिए। अब सपोर्ट्स फाइंड कर लेने के बाद में वापस से हम आ जाते हैं फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। हमें मालूम है कि प्राइस ने क्या किया हुआ है, कल के ट्रेडिंग सेशन में एक नया लाइफ टाइम हाई लगा था। ओके, हमने अपने इस लाइफ टाइम हाई को मार्क कर लिया। मार्क करने के बाद हम देख रहे हैं कि प्राइस आज उस रेंज को ब्रेकआउट करके अप साइड की तरफ सस्टेन कर रहा है। मतलब एक ये जो लेवल है, एक रेंज है, प्राइस हमारा उस रेंज में ही अभी इस वक्त रुका हुआ है। तो ये रेंज मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो गई। छोटे छोटे पॉइंट्स उनको बहुत इत्मीनान से गौर से समझते जाइएगा। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। प्राइस में ये एक रेंज हमने मार्क कर ली। ये मार्क कर लेने के बाद में अब मेरे पास एक सपोर्ट्स आ गया और प्राइस की एक रेंज निकल करके आ गई। अब हमको चाहिए रेजिस्टेंस। हमारे पास जिस रेंज पर कोई भी कैंडल नहीं होती तब हमें अगर एक सपोर्ट डिफाइन करना है तो हम कैसे निकालते हैं, नेचुरल नंबर्स का यूज़ करते हैं। नेचुरल नंबर्स का मतलब कि आपने डब्ल्यू डी गैन का नाम सुना होगा। डब्ल्यू डी गैन मेथड्स के अकॉर्डिंग क्या करते हैं, कुछ एक न्यूमेरिकल नंबर्स होते हैं, कुछ एक राउंड फिगर्स होते हैं जिनका यूज़ हम सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस के लिए कर सकते हैं। अधिकतर समय हम इनका यूज़ नहीं करते, इनका यूज़ हम तभी करते हैं जब कोई भी स्टॉक हमको लाइफ टाइम हाई पर नज़र आता है। अब क्योंकि वहाँ पर कोई रेजिस्टेंस तो है नहीं, कोई भी कैंडल नहीं जिसको हम एज रेजिस्टेंस मार्क कर सकें। अब यहाँ पर एक नंबर्स की ज़रूरत पड़ती है, ये नंबर्स बहुत सपोर्ट करते हैं, इसका याद रखिएगा। कोई भी स्टॉक जब आपको लाइफ टाइम हाई पर ट्रेड करना है तो वहाँ पर नंबर्स का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। इसमें बहुत सारे आगे और भी मेथड्स ऐड किए जाते हैं। सिर्फ और सिर्फ ये नहीं कि डब्ल्यू डी गैन के मेथड्स को ही हमने लगा दिया या फिर किसी न्यूमेरिकल नंबर्स को ही लगा दिया। न्यूमेरिकल नंबर की भी आपको पूरी नॉलेज होनी चाहिए, डब्ल्यू डी गैन के मेथड्स की आ, कुछ थोड़ी बहुत समझ आपको होनी चाहिए। वन सिक्स डबल नाइन, ओके, ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट मेरे लिए बन गया। अब यहाँ पर हमको क्या समझ में आ रहा है, वन वन सेवन डबल ज़ीरो, एक तो रेंज मेरी ये वाली है वन सेवन डबल ज़ीरो। इसके बाद में देखिए कुछ एक पॉइंट्स हैं वन सेवन डबल ज़ीरो के बाद में one seven one seven one zero और इसके बाद में वन सेवन वन टू। अभी इन दो लाइंस को ले लेने से ही काम नहीं चलेगा, हमें ये देखना होगा कि प्राइस जब इस रेंज पर पहुंच रहा है तो उसकी एक्टिविटी क्या हो रही है, क्या कुछ कंफर्मेशन हमको मिल रही है, प्राइस अप साइड की तरफ जाएगा या यहीं से ये रिवर्स हो जाएगा। अगर इस तरह के कंफर्मेशन हमको मिलते हैं कि वन सेवन वन ज़ीरो पर प्राइस हमारा रिवर्स हो सकता है, निकलने की कोशिश करेंगे, या फिर वन सेवन टू ज़ीरो तक जा सकता है तो हम इसको होल्ड करेंगे। इन शॉर्ट सिर्फ आप इतना समझ सकते हैं कि एक रेजिस्टेंस निकालने के लिए हमने राउंड फिगर्स का यूज़ किया। अभी इन राउंड फिगर्स के लिए सिर्फ आप नेकेड किसी भी स्टॉक में ये सब मत मार दीजिएगा, एक अच्छी इन्फॉर्मेशन, एक अच्छी नॉलेज की ज़रूरत पड़ेगी आपको इसके लिए। तो मार्केट को देखिए, थोड़ा सा समझिए, प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए, धीरे धीरे आप समझ में आ जाएगा, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी। क्लास में जब हम इस चीज़ सारी चीज़ों को समझाते हैं तो करीब दो तीन दिन का समय जाता है इन सारे पॉइंट्स को समझाने के लिए, पॉइंट आउट करने के लिए। अभी थोड़े दिन पहले तक जो भी कॉन्सेप्ट्स हम अपनी क्लास में शेयर करते थे उन सारे कॉन्सेप्ट्स को धीरे धीरे कहें कि जितने भी कॉन्सेप्ट हैं उन सभी को थोड़ा सा और परफेक्ट बनाने की कोशिश हमेशा करते रहते, वो तो सभी को करनी चाहिए कि किसी भी कॉन्सेप्ट के ऊपर अगर आप काम करो तो उसको और भी ज़्यादा परफेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। किसी एक पॉइंट पर आकर के आप सेटल नहीं हो सकते कि हाँ बस हो गया, अब हमें कुछ नहीं चाहिए। जब आप इस पॉइंट पर पहुंच गए कि अब कुछ नहीं चाहिए, अब हम प्रॉफिटेबल हो गए, ये समझ लीजिएगा उसी दिन से आपका ग्राफ नीचे की दिशा में गिरने लगेगा। फिक्स नहीं होना है, एक लेवल पर पहुंच गए अब उससे नेक्स्ट लेवल देखना है, नेक्स्ट लेवल से उसके भी नेक्स्ट लेवल पहुंच जाना है। ओके, तो ये सारे पॉइंट्स हैं, इनको देखेंगे हम लोग। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं अपने ट्रेड्स की। अब यहाँ से ऑर्डर बुक हम लोग अपनी ओपन कर लेते हैं। सो पासवर्ड डालते हैं, पोजीशन बुक ओपन करते हैं जल्दी से। परफेक्ट, यहाँ पर आप देख सकते हैं 400 क्वांटिटीज़ हमने बाई कर रखी हैं 1690.10 पर, 1690.10। तो एक लेवल हम लोग यहाँ पर मार्क करते हैं 1690.10, ये अपना पॉइंट है। ओके, इस वाली लाइन को हम लोग डिलीट कर देते हैं। अब यहाँ पर देखिए एग्जैक्ट जो हमारी बाइंग है वो अपने इस वाली रेंज पर है, यहाँ पर जो स्विंग्स बने हुए थे इस वाले पॉइंट पर हमने बाई किया हुआ है। अपनी कंफर्मेशंस हमने ली हैं और कंफर्मेशंस मिल जाने के बाद हमने यहाँ पर एक बाइंग ऑर्डर अपना एग्जीक्यूट किया। स्टॉप लॉसेस जो हमने लगा रखे हैं, आ, कुछ इस वाले पॉइंट पर मेरे स्टॉप लॉस लगे हुए हैं सोलह सौ सेवन एटी थ्री कुछ पैसे पर हैं। ऑर्डर बुक देखते हैं, seven eighty three point two five stop loss हमारा फोर हंड्रेड क्वान्टिटीज़ का। सेलिंग का ऑर्डर मेरा स्टॉप लॉस के साथ लगा हुआ है sixteen eighty three point two five पर, sixteen eighty three point two five copy.
हम्म परफेक्ट, ये अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर है। परफेक्ट, टारगेट्स के लिए अभी हम कोशिश करेंगे। देखिए इन दोनों ही रेंजेस को हम रखेंगे, बट अपनी फाइनल रेंज ये वाली होगी। इस लाइन को सिर्फ हम इसलिए रखेंगे क्योंकि ये अवेयर रहेंगे यहाँ पर। अब क्योंकि लाइफ टाइम हाई पर चल रहा है, किस रेंज से प्राइस मेरा नीचे की दिशा में पलट जाएगा हमें नहीं मालूम, यहाँ तक ही जाएगा या यहाँ तक ही जाएगा, फिर वहाँ से नीचे गिर जाए, है ना। तो इसलिए इस लाइन रेंज को हम रखेंगे अपने पास, देखेंगे यहाँ पर प्राइस की एक्टिविटी क्या होती है। कुछ अगर नेगेटिव हमको लगेगा तो हम प्रॉफिट्स को थोड़ा बहुत बुक करने की कोशिश करेंगे, बट एक्चुअल जो मेरे टारगेट्स रहेंगे आज के लिए 1720 या फिर 1720 अपना एक्चुअल टारगेट रखते हैं हम लोग। ओके, देखते हैं मार्केट यहाँ पर किस तरह से एक्शन रिएक्शन करती है। कोई भी बड़ा मूव होगा हमारा या फिर किसी तरह की कोई एक्टिविटी हम इसके अंदर करते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। एक्चुअल जो अपना सेटअप है वो ये वाला सेटअप बना हुआ है। परफेक्ट। सो इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है एक्शन बुक में ओवरऑल जो अपना प्रॉफिट चल रहा है 3000 के अराउंड अपना प्रॉफिट चल रहा है इसके अंदर। तो इसी एक्सपेक्टेशन के साथ कि आज का ये दिन हमारा एक अच्छा दिन होगा और कल क्रिसमस है तो उसके लिए सभी लोगों को मैरी क्रिसमस। परफेक्ट। सो अभी charts के ऊपर चलते हैं और इसको चलने देते हैं। देखिए जितनी भी आपकी स्टडी है, जितनी भी मेहनत है, वो सार्थक तभी होगी जब आपको अपनी स्टडी के ऊपर बिलीव होगा। अभी ये सारी की सारी एनालिसिस हमने कर ली, एक बार यहाँ पर हमने एंट्री भी ले ली है, लेकिन हमको अपने उस एंट्री के ऊपर बिलीव नहीं है। हम डर रहे हैं, प्राइस ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है, ऊपर जा रहा है तो हम खुश हो जाते हैं, नीचे जा रहा है तो हम थोड़ा सा सैड हो जाते हैं। ये नहीं करना है। ये एक बार आपने अपनी एनालिसिस कर ली, ठीक है, अब जाने दीजिए। जो मेरा स्टॉप लॉस है जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉप लॉस है तो जाएगा, स्टॉप लॉस लगा के रखिए इसी। अगर मेरी इस एफर्ट से आपको कुछ फ़ायदा हो रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अब हम लोग वेट करते हैं किसी एक अच्छे मूवमेंट का। जिस रेंज से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, एक भी नेगेटिव मूवमेंट हमें इसके अंदर शो नहीं हुआ है तब से जब से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। एक कैंडल आप देख पा रहे होंगे ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट की कैंडल, जैसे ही एक दो तीन इलेवन टेन के बाद में इलेवन इलेवन फिफ्टीन पर जैसे ही ये कैंडल हमारी फॉर्म हो गई थी, बहुत हद तक लग रहा था कि प्राइस को ये कैंडल हमारी रोक सकती है। इसने रोका भी। इस कैंडल के लो ने बहुत सारा सपोर्ट यहाँ पर दिया है कैंडल्स को, बट प्राइस देखिए इसके नीचे नहीं निकल पाया है और इसके हाई पर काफ़ी सारी स्ट्रगलिंग की है यहाँ पर देखिए। और अब प्राइस क्या कर रहा है हमारा, 11:15 की कैंडल का ये वाला जो है ये इसके ऊपर निकल चुका है, पूरी पूरी तरह से निकल चुका है। बिकॉज इस कैंडल के ऊपर जो फर्स्ट स्विंग लगा था मेरा वो 12 बजे की कैंडल ने लगाया था और अभी प्राइस हमारा 12 बजे की कैंडल का हाई ब्रेक कर चुका है। इन लाइंस को हम लोग कर देते हैं डिलीट। फर्स्ट टारगेट जो हमने इसके अंदर लगाया था टेकेम के अंदर सत्रह सौ दस रुपये के आसपास का हमारा टारगेट था, सत्रह सौ दस रुपये का। तो प्राइस लगभग लगभग उस रेंज तक पहुंच चुका है। अभी तीन रुपये हम लोग यहाँ से दूर हैं अपने फर्स्ट टारगेट से, वेट करेंगे। ओवरऑल इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है six thousand seven hundred, six thousand five hundred rupees के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है। प्राइस में जब से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया तब से प्राइस हमारा एक भी उसने नेगेटिव साइन नहीं दिखाया, पॉजिटिवनेस ही है और हमारे डायरेक्शन में ही प्राइस मूव कर रहा है पूरी तरह से।
अभी भी हम प्राइस को होल्ड कर रहे हैं 400 क्वांटिटीज़ के साथ हम इसके अंदर बने हुए हैं पूरी तरह से। सो, अब हम देखते हैं कि 1710 पर और उसके बाद 1720 क्या यहाँ तक प्राइस पहुँचता है या फिर मार्केट हमको इससे पहले ही निकालती है। सो मेंबर्स, ये होती है पावर एक सही एनालिसिस की। टेक महिंद्रा को जिस तरह से हमने मॉर्निंग में एनालाइज किया था, ये स्टॉक सीधे डाउन साइड की तरफ से हम लोगों के एंट्री पॉइंट से सीधे ये अप साइड की तरफ इस वक्त है। पहले ऊपर की दिशा में गया, वापस से देखिए ये कंसोलिडेशन का एरिया बना और वापस प्राइस हमारा अप साइड की तरफ। 1720 रुपीज़ का प्राइस था जिसको कि हमने राउंड नंबर कैलकुलेट किया था कि प्राइस इस रेंज तक आना चाहिए। टेकएम पूरी तरह से हमारे एनालिसिस के अकॉर्डिंग ही चला है, अभी भी हम इसके अंदर से बाहर नहीं निकले हैं। 1720 मेरा एंड एग्जिट का पॉइंट था, बट देखिए यहाँ पर किसी भी तरह का कोई भी हमको सिम्टम्स नज़र नहीं आया कि हम यहाँ से बाहर निकल जाएं। एग्जैक्ट देखिए वॉल्यूम्स की कंफर्मेशन के बाद, बिकॉज इस रेंज पर जो वॉल्यूम्स निकल करके आई हैं मेरी, वॉल्यूम्स को हम ऑन कर लेते हैं। ये पूरी तरह से वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट है, अभी भी हम बने हुए हैं इसके अंदर। ओवरऑल जो इस वक्त का अपना प्रॉफिट चल रहा है 15,400 रुपीज़ के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है, fourteen thousand, fifteen, fifteen thousand rupees. <laughs> Okay, but अब हम यहाँ से बाहर निकलेंगे <laughs> क्योंकि अब जो सिग्नल्स मिले, जिस तरह से यहाँ पर सिग्नल्स मिले थे हमको कि हमें बने रहना चाहिए, अब वही सिग्नल्स हैं कि अब हमको बाहर भी निकलना होगा। ओके, तो अब हम यहाँ से बाहर निकलते हैं। 1500 का प्रॉफिट हमारा 15,000 रुपीज़ के लगभग का प्रॉफिट अपना चल रहा है। अब हमें एग्जिट करनी है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि अपना stop loss order cancel. Okay, exit points हम 17,027 रख देते हैं। ये मेरा स्ट्रेच्ड टारगेट रहेगा आज के लिए। 17,000, कोई हड़बड़ी नहीं होगी। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी हमने ये बात आपसे बोली थी, आप प्रॉफिट में चल रहे हो, आप लॉस में चल रहे हो, लेकिन किसी भी चीज़ की हड़बड़ी नहीं करनी है। जल्दी जल्दी निकल जाते, जल्दी से कुछ भी मिल गया, कोई भी एंट्री प्राइस मिल गया, कुछ भी एग्जिट प्राइस मिल गया, जो कुछ भी करना है आपके एनालिसिस के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अगर हम चाहते हैं 17,027 पर निकलना, 1727 पर निकलना, तो निकलिए। प्राइस अगर 1728 पर चला गया है, जाने दीजिए उसको। आपके, आप जो भी एग्जीक्यूशन करोगे, जो भी ऑर्डर एग्जीक्यूट करोगे, एक परफेक्शन के साथ होना चाहिए, सिस्टमेटिक वे में होना चाहिए। जितनी आसानी से हम ये बात बोल दे रहे हैं, एक्चुअली इसको फॉलो करना इतना आसान नहीं है। धीरे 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 करके जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, लाइव ट्रेड्स का एक्सपीरियंस आपके पास बढ़ जाएगा, तब जाकर के कुछ धैर्य आपके अंदर आएगा। सो, अब हम यहाँ से बाहर निकलते हैं। 1730 position book, square of NSE, 1730।
ओके, सारी क्वांटिटीज़ अपनी निकल चुकी हैं पूरी तरह से। देखिए हमने क्या किया, अपना ऑर्डर लगाया, सेवनटीन हंड्रेड थर्टी रुपीज़ का मेरा ऑर्डर था, सारी क्वांटिटीज़ मेरी निकल गई। ओवरऑल आज का जो प्रॉफिट है अपना fifteen thousand nine hundred and sixty rupees का है। ऑर्डर बुक एक बार देख लेते हैं। देखिए सारी क्वांटिटीज़ जितनी भी थी अपनी सारी की सारी क्वांटिटीज़ निकल चुकी हैं, फोर हंड्रेड क्वांटिटीज़, एक भी ऑर्डर अपना बचा नहीं है। ये स्टॉप लॉस का ऑर्डर था, इसको हमने कैंसिल कर दिया। एंट्रीज था one six nine zero point one zero, इसको भी एग्जीक्यूट ही हो चुका है। एंड सेवनटीन हंड्रेड थर्टी रुपीज़ पर हमने अपना सेलिंग का ऑर्डर लगाया था जो कि सेवन हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ पर एग्जीक्यूट हुआ। परफेक्ट, सारी क्वांटिटीज़ अपनी निकल चुकी हैं। एंड पोजीशंस बुक में ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट है fifteen thousand nine hundred and sixty rupees का प्रॉफिट है। <laughs> सो, ये मार्केट की तरफ से मेरे लिए एक तोहफा है। आ, कल क्रिसमस है, सो पूरी तरह से फैमिली के साथ एंजॉय करने का प्लान है। हम लोग कल का दिन पूरी तरह से एंजॉय करना चाहते हैं। मार्केट सिर्फ हमको ही नहीं, आप सभी लोगों को गिफ्ट्स देती है। बस क्या है, गिफ्ट लेना आना चाहिए। आई थिंक मेरे आ, कहने का सेंस आप समझ रहे होगे। एक टाइम एक्सपेंड कीजिए मार्केट के साथ, मार्केट के ऊपर थोड़ा सा इन्वेस्ट कीजिए, अपने ऊपर थोड़ा सा इन्वेस्ट कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए, प्रैक्टिस करने का खुद को टाइम दीजिए, सीखने की कोशिश करिए। जितना अच्छा आप सीखोगे मार्केट उतना ही अच्छा गिफ्ट आपको देगी। ओके, अब आज के दिन इसमें भी बहुत सारे लोगों के स्टॉप लॉसेस गए होंगे टेक टेक महिंद्रा के अंदर। जब किसी के स्टॉप लॉस जाते हैं तो किसी के पास पैसा आता है, मार्केट ऐसी ही चलती है। ये वाली जो अपनी कैंडल बन रही है तीन बजे की कैंडल है। सो हम यहाँ से अब बाहर निकल चुके हैं। एक तरह से हम बोल सकते हैं, देखिए मार्केट का टॉप और बॉटम कोई फाइंड नहीं कर सकता, जस्ट एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि आज में भी हो सकता है कि टॉप बॉटम यहाँ पर हो और टॉप यहाँ पर हो। हम तो निकल गए, हमने तो बस अपने एनालिसिस के अकॉर्डिंग यहाँ पर एंट्री ली थी, हम अपने एनालिसिस के अकॉर्डिंग सेवन हंड्रेड एंड थर्टी पर निकल गए। हमें नहीं मालूम था कि क्या टॉप होगा क्या बॉटम होगा। और अभी भी मार्केट बंद नहीं हुई, अभी भी मार्केट चल रही है, आधे घंटे तक ये रन होगी। मे भी हो सकता है कि प्राइस और अपसाइड की तरफ चला जाए। ओके, सो हम अभी स्टेट से बाहर निकल चुके हैं एंड नेक्स्ट वीक हम लोग फिर से एक नई एनर्जी के साथ और एक नए एक्सपीरियंस के साथ मिलते हैं। So thank you, good bye and we will meet again.